सब्सक्राइब करें akindia यूट्यूब चैनल को, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हर एक अपडेट मिलते रहे। और हमारे दूसरे चैनल टेक सर्जी को भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको हर एक टेक्नोलॉजी संबंधित खबरें मिलती रहें। अगर अभी तक आपने हमारे लाइव क्लास में नहीं जुड़े हो तो जुड़िए Unacademy के साथ। यहाँ पर दोस्तों मैं डेली आप लोगों के लिए क्लास लेकर के आ रहा हूँ, crash course चल रहा है। आपको मात्र इसके लिए एक सौ चालीस रुपये पे करने हैं Unacademy के ऊपर। ज़्यादा जानकारी के लिए दोस्तों आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए, WhatsApp Group का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से जाइए दोस्तों, जुड़िए ग्रुप में। और हाँ, एक सौ चालीस रुपये पे करना है, रेफर कोड akindia को यूज कीजिएगा तब। अगर akindia यूज नहीं कीजिएगा तो इस कोर्स का प्राइस आपको चौदह सौ रुपये देने पड़ जाएंगे। तो अच्छा है कि akindia यूज आप कर लीजिए, ठीक है।
तो ये है सेट 24 bihar police constable exam 2019-20 के लिए Important question answers. दोस्तों अगर आप इस पीडीएफ को फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप में। साथ ही दोस्तों www.akindiajob.com की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके भी आप इस पीडीएफ को देख सकते हैं। साथ ही दोस्तों अभी तक आपने हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही नीचे छोटा सा एक बेल आइकन आएगा, उसे भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आप लोगों को हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और दोस्तों KHABRI पे फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया कि bihar police की वैकेंसी कब तक आने वाली है। साथ ही दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप में भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। आप लोगों को यहाँ पे सारे स्टडी मटेरियल्स फ्री में प्रोवाइड कराए जाते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सुबह सात बजे आप लोगों को यहाँ पर एक क्लास मिलेगी जो कि bihar police के Important question answers कराए जाएंगे और एक क्लास आप लोगों को रात में नौ बजे मिलेगी, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। और जो मैंने आज क्वेश्चंस लिया है वो टोटल 50 क्वेश्चंस लिया है और आप लोगों को बताना है कि आज का वीडियो कैसा लगा। और हाँ दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक आदमी 10 मीटर से ज़्यादा दूर स्पष्ट नहीं देख सकता है, वह किस रोग से ग्रस्त है? दोस्तों इसका सही जवाब है निकट दृष्टि दोष। तो निकट दृष्टि दोष में 10 मीटर से ज़्यादा दूर तक स्पष्ट नहीं देखा जा सकता है। दोस्तों सेकंड क्वेश्चन है, आँख का वह अंश जिसमें सबसे अधिक अपवर्तनांक होता है? सही जवाब है लेंस। तो दोस्तों लेंस है जिसमें सबसे अधिक अपवर्तनांक होता है। दोस्तों थर्ड क्वेश्चन है, मानव की आंख में दूरदृष्टि दोष को ठीक किया जा सकता है? इसका सही जवाब है उत्तल लेंस का प्रयोग करके। तो उत्तल लेंस का प्रयोग करके दूरदृष्टि दोष को ठीक किया जा सकता है। फोर्थ क्वेश्चन है दोस्तों, वाहनों का साइड मिरर किस प्रकार का दर्पण है? सही जवाब है उत्तल दर्पण। तो वाहनों में जो साइड मिरर लगे होते हैं वो उत्तल दर्पण के बने होते हैं।
फिफ्थ क्वेश्चन है दोस्तों, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब जो दर्पण सतह पर नहीं प्राप्त किया जा सकता है वह क्या कहलाता है? सही जवाब है आभासी प्रतिबिंब। तो सिक्स क्वेश्चन है दोस्तों, नाइट्रोजन की खोज किसने किया था? इसका सही जवाब है रदरफोर्ड। तो रदरफोर्ड ने नाइट्रोजन का खोज किया। सेवन क्वेश्चन है दोस्तों, ऑक्सीजन की खोज किसने किया था? तो इसका सही जवाब है सीले और प्रिस्टले ने। तो ऑक्सीजन की खोज सीले और प्रिस्टले ने किया। एट क्वेश्चन है दोस्तों, अक्रिय गैस आर्गन की खोज किसने किया था? इसका सही जवाब है रैमजे और रैले। नाइन्थ क्वेश्चन है दोस्तों, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया था? सही जवाब है जे जे थॉम्सन। तो इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने किया। टेंथ क्वेश्चन है दोस्तों, प्रोटॉन की खोज किसने किया था? इसका सही जवाब है गोल्डस्टीन। तो प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सी दो भौतिक राशियों की विमाएं समान हैं? तो इसका सही जवाब है कार्य और ऊर्जा। तो कार्य और ऊर्जा दोनों भौतिक राशियों की विमाएं समान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, घड़ी की स्प्रिंग में संरक्षित ऊर्जा होती है। इसका सही जवाब है स्थितिज ऊर्जा। तो घड़ी की स्प्रिंग में संरक्षित ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, घर के छत या छप्पर से एक पत्थर को भूमि स्तर पर गिराया जाता है तो पत्थर की गतिज ऊर्जा कब अधिकतम होगी? दोस्तों इसका सही जवाब है भूमि सतह पर पहुंचने से तुरंत पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत नहीं है? इसका सही जवाब है प्राकृतिक गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्या कारण है कि व्यक्ति चट्टान पर प्रहार करते हुए चोटिल हो जाता है? इसका सही जवाब है प्रतिक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक समान गति के साथ वस्तु क्या हो सकती है? इसका सही जवाब है त्वरित हो सकती है। तो एक समान गति के साथ जो वस्तु है वो त्वरित हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन आभासी बल है? इसका सही जवाब है अपकेंद्रीय बल। तो अपकेंद्रीय बल जो है वो आभासी बल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी तालाब के शांत जल में स्थिर पत्थर फेंका जाता है तो तालाब के जल में पृष्ठ पर उठने वाली लहरें होती हैं। इसका सही जवाब है अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी सिग्नल के तरंग के रूप का अध्ययन किसके द्वारा किया जाता है? इसका सही जवाब है ऑसिलोस्कोप। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आवृत्ति मॉड्यूलेशन में क्या पाया जाता है? इसका सही जवाब है निश्चित आयाम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी तरंग नीति से नहीं गुजर सकती है? सही जवाब है ध्वनि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थिर तरंग किसके द्वारा उत्पन्न होती है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है समान आवृत्ति की दोनों तरंगों का विपरीत दिशा में गमन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश का कौन सा भाग सौर कुकर को गर्म करता है? इसका सही जवाब है दोस्तों अवरक्त किरणें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेजॉन कण कहाँ पाए जाते हैं? इसका सही जवाब है कॉस्मिक किरणों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो प्रसारण से संबंधित एएम का पूर्ण रूप क्या है? सही जवाब है एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह वैज्ञानिक जिसने विद्युत चुंबकीय तरंगों को दूरस्थ स्थानों तक भेजा था। सही जवाब है हेनरिक। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, गामा किरणों की किन किरणों से सबसे अधिक समानता है? सही जवाब है एक्स किरणों की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का रंग लाल क्यों दिखाई देता है? दोस्तों इसका सही जवाब है लाल को छोड़कर अन्य सभी रंग प्रकर्णित हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसी समुद्र का रंग नीला प्रतीत होता है क्योंकि उस पर पड़ने वाली सूर्य की किरणें, इसका सही जवाब है प्रकीर्णित हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी के वायुमंडल की अनुपस्थिति में आकाश का रंग कैसा प्रतीत होता है? इसका सही जवाब है काला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी घटना प्रकाश की अनुप्रस्थ प्रवृत्ति को दर्शाती है? दोस्तों इसका सही जवाब है ध्रुवीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंद्रधनुष तब बनते हैं जब सूर्य का प्रकाश वायुमंडल में वर्षा। दोस्तों इसका सही जवाब है बूंद पड़ने से अपवर्तन और आंतरिक परावर्तन पर विकिरणित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य नेत्र की सुपृष्ठ दृष्टि की दूरी कितनी होती है? इसका सही जवाब है 25 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थिति में दूर की चीजें पर फोकस से हटाकर दिखाई देती हैं? निकट दृष्टि दोष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव आंख की संवेदनशीलता अधिकतम होती है। सही जवाब है हरे क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर कितने सेकंड तक बनता है? इसका सही जवाब है वन बाई सोलहवां सेकंड। अवतल दर्पण द्वारा स्क्रीन या शीशा की सतह पर्दे पर बनने वाला प्रचित्रा कहलाता है। दोस्तों इसका सही जवाब है वास्तविक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तल तथा अवतल दर्पण का उदाहरण होता है। इसका सही जवाब है गोलीय दर्पण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्म वायु में ध्वनि का वेग शुष्क वायु की तुलना में अधिक होता है क्योंकि आर्म वायु में, इसका सही जवाब है शुष्क वायु की तुलना में घनत्व कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हर्ट्ज की इकाई क्या है? इसका सही जवाब है तरंगों की आवृत्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि प्रदूषण की इकाई क्या है? दोस्तों इसका सही जवाब है डेसिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेसिबल क्या है? इसका सही जवाब है ध्वनि स्तर का एक माप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिन के समय में आवासीय क्षेत्रों में शोर का समान अनुपात स्तर है। इसका सही जवाब है 55 डेसिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी इकाई ध्वनि की प्रबलता की कथित इकाई है? इसका सही जवाब है डेसिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोस्कोप एक यंत्र होता है जो परिवर्तन दर्शाता है। इसका सही जवाब है पानी के नीचे की ध्वनि का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि की तीव्रता की एसआई इकाई क्या है? दोस्तों इसका सही जवाब है वाट प्रति वर्ग मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिफ्ट में मनुष्य की मत्था भार उसके वास्तविक भार से कम होता है तब। तो दोस्तों इसका सही जवाब है लिफ्ट का त्वरण के साथ नीचे की ओर जाती है। दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर आप सभी को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। और हाँ दोस्तों, अपना स्कोर आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।